हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको Rajputi kachli काटना सिखाऊंगी। कुर्ती काटने के बाद जो भी हमारे पास कपड़ा बचता है उसकी हम सबसे पहले स्लीव्स निकाल लेंगे, क्योंकि हमें स्लीव्स में सबसे ज़्यादा कपड़ा चाहिए होता है, इसलिए हम सब स्लीव्स निकालेंगे। एक बिलांद की हम स्लीव्स रखेंगे जिनके नॉर्मल हाथ हैं और ज़्यादा मोटे हैं वो बाजू के हिसाब से हम उसको कर लेंगे। जिनके नॉर्मल हाथ हैं उसके लिए हम सात इंच या एक बिलांद रखेंगे। और जितनी हमारी कुर्ती की हमारी जो बाजू होती है कांचली की, उसके हिसाब से हम निशान लगा लेंगे। जितनी हमारी स्लीव्स होती है उतना ही कपड़ा हम इसके स्लीव्स में निकाल लेंगे। इसमें कुछ नहीं करना, ये बिल्कुल सीधी निकालनी है। और इसके हम दो पार्ट्स कर लेंगे। ये हमारी दोनों स्लीव्स के पार्ट्स कट गए हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने ये दोनों स्लीव्स काट ली हैं। ये हमारे नीचे वाला डिज़ाइन है बाजू के। और जो हम इसमें से हम सबसे पहले कराखी निकालते हैं। ध्यान रहे फ्रेंड्स, कांचली के पांच पार्ट्स होते हैं, जिसमें से एक पार्ट स्लीव्स है और एक पार्ट हम स्लीव्स के अंदर से कराखी निकाल लेंगे, तो दो पार्ट्स ही हो गए, बाकी हमें तीन पार्ट्स और काटने होते हैं। ध्यान रहे कांचली के पांच पार्ट्स होते हैं। ये हमने कराखी चार चार उंगली काट ली है, आप चाहे तो बाद में छटाई कर सकते हैं। ये हमने कराखी ऐसे काट ली। और ध्यान रहे दोनों स्लीव्स इक्वल रख के सिर्फ दो हिस्से ही, चारों हिस्से नहीं काटने, सिर्फ दो हिस्से काटने। देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ। ये हमने जो दो पार्ट्स ऐसे दो होते हैं, दोनों स्लीव्स के इक्वल ही एक साथ पार्ट्स काटे हैं, कराखी काटी है। ध्यान रहे सिर्फ दो ही कराखी काटनी है, गलती से आप चार मत काट देना, वरना इतना एक्स्ट्रा कपड़ा भी नहीं होता जो दूसरी स्लीव्स निकल आए इसके अंदर। और ये हमारा जो गले गला हमने काटा था उसमें से हम एक टुक्की निकाल लेंगे। इसमें ज़्यादा एक्स्ट्रा कपड़ा दिया नहीं होता, इसलिए हम इसमें से ही एक टुक्की निकाल लेंगे। दूसरी टुक्की जो कपड़ा बचेगा उसमें से निकाल लेंगे। ये भी अपने चार चार उंगली आठ उंगली के बराबर, या फिर आप इंच टेप से नापना चाहें तो छः इंच की आप छः या साढ़े पाँच इंच की आप कराखी नहीं सॉरी टुक्की रख सकते हैं। ये नॉर्मल चेस्ट के लिए थर्टी से थर्टी सिक्स या फोर थर्टी फोर तक इजीली सबके लिए बन सकती है। ये आपको ऐसे कोन बनानी है और आइसक्रीम शेप में आपको इसे ऐसे गोलाई के अंदर काट देना है। ध्यान रहे सिर्फ थोड़ी सी गोलाई लेनी है, ज़्यादा गोलाई लोगे तो फिर वो फैली हुई चौड़ी चौड़ी दिखेगी, जो उससे हमारी जो टुक्की होती है वो अच्छी नहीं बनती।
हमें थोड़ी जो आइसक्रीम की शेप होती है ऊपर से हमें उस कोन में काटनी है। एक कोन को काटना है, ये देखिए हमने चार चार उंगली, आठ उंगलियों के बराबर, या फिर आप इंची टेप से नापना चाहें तो आप साढ़े पाँच से ऊपर थोड़ी से ही छः या साढ़े पाँच इंच की आप काट सकते हैं। ये हमने एक्स्ट्रा कपड़ा गोलाई में काट दिया है। फ्रेंड्स, वीडियो समझ नहीं आए तो रिवाइंड करके देख सकते हैं और कुछ समझ नहीं आए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। ये हमारी एक टुक्की कट चुकी है और जो हमारे पास एक्स्ट्रा कपड़ा होता है उसमें हम ये टुक्की रख के हम दूसरा हिस्सा काट सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे इतना कपड़ा बचा है, इतने में हम बाकी कांचली के पार्ट्स काट लेंगे और जो जितना बचा उसमें हम मगजी काट लेंगे। ये हमने इतना एक बिलांद और एक बिलांद से थोड़ा सा ऊपर हम गट्टे के लिए रख लेंगे। चौरस नहीं काटना है, एक थोड़ा बड़ा रखना हमें और एक थोड़ा सा छोटा रखना है। थोड़ा सा लंबा पार्ट हमें गट्टे के लिए चाहिए। दो गट्टे होते हैं, ध्यान रहे फ्रेंड्स, हमारी दो स्लीव्स, दो पार्ट्स, दो गट्टे एंड दो कराखी और दो टुकी, सब दो दो पार्ट्स होते हैं। सिर्फ जो नीचे वाली पट्टी होती है वो सिंगल होती है। ये देखिए फ्रेंड्स, एक बिलांद और एक बिलांद से एक्स्ट्रा दो काटेंगे। इसमें थोड़ा कपड़ा कम है इसलिए हम इसमें थोड़ा और ऐड कर लेंगे। हम गट्टे, गट्टा अगर हमारा छोटा पड़े तो हम उसमें और एक्स्ट्रा कपड़ा ऐड कर सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, थोड़ा सा एक छोटा हिस्सा और एक थोड़ा बड़ा हिस्सा है, इसलिए हम इसको दो उंगली एक्स्ट्रा और ये एक बिलांद। इससे हमारे जो गट्टे की बाजू की शेप होती है वो एकदम इक्वल आएगी। अब हम फ्रेंड्स अपनी नीचे वाली पट्टी काट लेंगे। नीचे की पट्टी हमें टुक्की के हिसाब से ही करनी होती है। ये देखिए, अब जो हमारा टुक्की लगती है, टुक्की के नीचे की हम पट्टी काट लेंगे। तलपलेटी उसको बोलते हैं। अब हम इसके तलपेटी के लिए हम पट्टी लगभग छः उंगली या फिर आप साढ़े पाँच इंच पट्टी ले सकते हैं, साढ़े पाँच इंच की। और इस पे अगर कम पड़े तो आप एक्स्ट्रा कपड़ा और ऐड कर सकते हैं। अब हमने इसमें ये हमारा जो दूसरा गट्टा एक छोटा था उसमें दूसरे गट्टा इसके इक्वल का हम निकाल लेंगे। अब फ्रेंड्स हम इसकी जो बाकी कपड़ा बचता है हम उसमें मगजी निकाल लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने इसके अंदर कटिंग करके इसकी मगजी के लिए हमने तिकोना कपड़ा करके, जो हमारी मगजी होती है हम उसके तिकोने कपड़े की हिस्सा करके तिकोने कपड़े की हम मगजी निकालते हैं। इससे बड़ी और बिना झोल वाली मगजी बनती है।
ये देखिए फ्रेंड्स, हमने मगज़ी के लिए चार उंगली, हमारी चार उंगली काफ़ी होती है। आजकल छोटी मगज़ी यूज़ होती है तो इसीलिए हमने छोटी मगज़ी के लिए ही ये निकाला है। देखना फ्रेंड्स, हम इसके जितना भी हमारे पास कपड़ा बचता है उसमें अगर हम तिकोनी करके निकालते हैं तो चार पट्टी में हमारी जो कांचली और कुर्ती की जो मगज़ी होती है उसमें आराम से आ, सारी हो जाएगी। चार पट्टी हमारे इसके लिए काफ़ी होती है। अगर थोड़ी बहुत कम पड़े तो आप और एक्स्ट्रा भी काट सकते हैं। मगज़ी काटने के बाद जितना भी कपड़ा बचता है वो हम उसकी डोरी बनाने में, कांचली की डोरी बनाने में यूज़ कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने बिल्कुल इक्वल एक के ऊपर एक रख के हमने इसकी मगज़ी काट ली है। ये हमने दोनों चार पट्टियाँ काट ली हैं, दोनों इक्वल रख के ऊपर नीचे। ये हमारी मगज़ी की चार पट्टियाँ कट गई हैं और बाकी जो एक्स्ट्रा कपड़ा बचता है वो हम डोरी बनाने में निकाल लेंगे। इसके तो फ्रेंड्स, इसकी stitching की वीडियो मैं नेक्स्ट वीडियो में डाल दूंगी। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब करना न भूलें। Thank you friends, bye bye friends.